Hello friends, welcome back to our channel. आज मैं आपको यहाँ पे लहंगे का Blouse Cutting करना बताऊंगी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारे पास जो है ना नेट के ब्लाउज आते हैं, जो लहंगे नेट के लहंगे आते हैं उनके साथ जो ब्लाउज आता है उसकी cutting हम यहाँ करेंगे। तो हम यहाँ पे सबसे पहले लाइनिंग फैब्रिक को ले लेते हैं। लाइनिंग फैब्रिक यहाँ पे मैं डबल लाइनिंग लगाऊंगी। तो ये मैंने कॉटन लाइनिंग लिया है, जिसको हम अपनी चौड़ाई के हिसाब से पहले फोल्ड करेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं ये वाला जो नेट फैब्रिक है इसके साथ ही एक लाइनिंग ऑलरेडी आया हुआ है। तो ये जो लाइनिंग है हम अलग से लगाएंगे। अब हम सबसे पहले जो है अपने कंधे को देख लेते हैं, जो हमारे गले का design है वो किस तरीके से दिया है। दोनों साइड आगे पीछे के पल्ले दिए हैं, जिसकी लंबाई लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह इंच दिखा रहा है, और जो एम्ब्रॉयडरी है वो हमारी सत्रह इंच तक आ रही है। तो इसको स्टिच करने के बाद ये लगभग जो है साढ़े पंद्रह सोलह इंच जो है आ जाएगा। तो अब हम इसको इस तरह से पहले चेक करेंगे। जो हमारा ये अलग से इसको यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा कपड़ा इन्होंने ना अलग से दिया हुआ है नेट का जॉइंट करके, तो इसे हम किसी और यूज़ में ले लेंगे। ये देखिए, इसको अलग से हम खोल लेते हैं। थोड़ा सा कपड़ा इन्होंने दिया है, बिल्कुल थोड़ा सा। तो अब हम इसको जो है अलग से जब हमें अगर डिज़ाइनिंग करनी होगी तो हम इसका यूज़ करेंगे। अब हम पहले इसको कट करते हैं। तो ये देखिए, जो हमारे पास कपड़ा है अस्तर का, इसको हम इस तरह से दो फोल्ड कर लेते हैं। दो फोल्ड करने के बाद बिछा लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमें जो है, क्योंकि चैन वाला बनेगा तो इसीलिए मैंने इसको इस तरीके से बिछाया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ लगभग जो है लेंथ हमारी आ रही है थर्टी टू इंच। तो अब हम इसे चार तह में फोल्ड कर लेंगे। चार तह में फोल्ड करने के बाद यहाँ पे मैं पल्लों को बराबर ही कट कर रही हूँ, ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं कट कर रही, क्योंकि प्रिंसेस कट में है और एम्ब्रॉयडरी भी काफ़ी बराबर दिया हुआ है। तो इसलिए अब हम इसका पहले कंधा चेक करेंगे कि जो हमारा गले का कढ़ाई है वो हमारे कंधे के किस हिस्से तक आ रहा है। यहाँ देखिए सात इंच पर गला है और ये हमारा बारह इंच पर कंधा आसानी से आ जाएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे छः इंच पर निशान लगा लेंगे कंधे का, ताकि जो हमारी कढ़ाई है वो कटे नहीं। तो देखिए छः इंच पे हमने निशान लगा लिया। उसके बाद हम आर्म होल लगा लेंगे साढ़े छः इंच पर। फ्रेंड्स, ये वाला ब्लाउज जो है वो मैं थर्टी सिक्स साइज़ का बना रही हूँ। थर्टी सिक्स थर्टी फोर में ये ब्लाउज आसानी से आ जाएगा। आर्म होल ड्रॉ करने के बाद हम यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा और निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से एक इंच का एक्स्ट्रा निशान हम इसलिए ले रहे हैं, एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं प्रिंसेस कट बताऊंगी तो थोड़ा सा चौड़ा फैब्रिक लगता है प्रिंसेस कट के लिए, stitching में हमारा कपड़ा जाता है। तो यहाँ पे हम इसको पहले निशान लगा के कट कर लेंगे। यहाँ पे जो आर्म होल ड्रॉ किया है वो पीछे का आर्म होल है, तो हमें सबसे पहले पीछे का पल्ला कट करना है।
तो इस तरह से कट करने के बाद कंधे से हम इसको अलग-अलग कर लेते हैं। और आगे का पल्ला जो है ये देखिए, हमने जो पहला निशान लगाया था उस पर निशान को कट कर लिया और कंधा अलग-अलग कर लिया। अब यहाँ पे हमको दो पल्ले मिल गए, जो बड़ा वाला पल्ला है वो हमारा आगे का पल्ला है। तो यहाँ पे हम निशान लगाएंगे सबसे पहले आर्म होल का, आर्म होल की छटाई का निशान लगा दिए। अब हम यहाँ पे प्रिंसेस कट का भी निशान लगा लेंगे, जो कि मैं यहाँ ले रही हूँ साढ़े तीन इंच, ऊपर से ले रही हूँ मैं यहाँ पे ग्यारह इंच। निशान बना लेंगे इस तरह से, जो हमारे प्रिंसेस कट की ड्रॉ होती है। यहाँ से हम ले लेंगे डेढ़ इंच और उसके बाद हम इसे इस तरीके से मिला देंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे मैं एक और Cutting आपको बताती हूँ, मेरे पिछले वीडियोस में आपने देखी होगी। इस वीडियो में मैं आपको वो Cutting नहीं बता रही हूँ क्योंकि इसको मैंने बराबर कट किया है। कमर की साइड से एक इंच माइनस करना भी मैं बताती हूँ, इसमें मैंने वो Cutting नहीं की है। तो इस तरह से हमने इसको पहले प्रिंसेस कट को कट कर लेना है। तो यहाँ पे हम पहले कॉटन लाइनिंग को कट कर लेते हैं। गला हम Cutting नहीं करेंगे क्योंकि गला जो है स्टिच होगा, डायरेक्ट स्टिच होगा वो। अब यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम इसको जो हमारा लहंगे के साथ आया था अस्तर, उस पर हम इसको रख लेंगे। डबल फोल्ड ही हमने उसको भी बिछाया है और डबल फोल्ड ही हम इसको इसके ऊपर रख के और अच्छे से सेट कर लेंगे और फिर हम इस पर Cutting कर लेंगे। इस तरह से चारों ओर से हमको जो है इसे कट कर लेना है। तो यहाँ हमने कट कर लिया है, देख सकते हैं। इसके बाद अब हमें स्लीव्स की Cutting करनी है। तो स्लीव्स की Cutting के लिए हम जो हमारे पास बचा हुआ कपड़ा है, ये वाला कपड़ा, इसमें हम स्लीव्स की Cutting करेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे हमारे पास कपड़ा बच रहा है, यहाँ हम स्लीव्स निकाल लेंगे जो कि हमें दस इंच की निकालनी है। तो इस तरह हमने चार तह कर लेना है कपड़े को। अब यहाँ पे हम लंबाई ले लेंगे, जो कि हमारी लंबाई है दस इंच, तो हम यहाँ पे ग्यारह इंच लेंगे, आधा आधा इंच दोनों ओर सिलाई के लिए। चौड़ाई हम यहाँ पे ले लेंगे नौ इंच। उसके बाद यहाँ से ढाई इंच का कर्व देते हुए ढाई से तीन इंच का कर्व दे सकते हैं आप। उसके बाद मोहरे का निशान लगा के हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे कट कर लेते हैं स्लीव्स हमारी। ये स्लीव्स का जो लाइनिंग है, यहाँ पे हमने कॉटन लाइनिंग नहीं लगाया है क्योंकि जो लहंगे के साथ लाइनिंग आया है क्रेप लाइनिंग है और वही हम स्लीव्स के साथ यहाँ पे लगाएंगे। काफ़ी लोग नेट के ब्लाउज में स्लीव्स में लाइनिंग नहीं लगवाते हैं, बट यहाँ पे हमको लाइनिंग लगानी थी तो हमने जो है लहंगे वाले मेन फैब्रिक की लाइनिंग को ही अटैच किया यहाँ पे। छटाई का निशान लगा के हम इसको कट कर लेते हैं।
कट करने के बाद अब देखिए, अब ये जो हमारा नेट फैब्रिक है, यहाँ पे हम कैसे कट करेंगे? तो एक एक करके हमें पल्लों को अलग अलग लगाना है। गले से गले को यहाँ पे हम मैच करते हुए इस तरह से पहले एक पल्ले को बिछा लेते हैं। यहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट को अच्छे से सेट कर दिया है। इसके बाद हम इसे कट कर देते हैं। तो यहाँ देखिए, फ्रंट पार्ट हमारा कट हो गया। इसके बाद बैक को भी हम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और जो हमारा बैक का कपड़ा था, जो हमारा अस्तर था बैक वाला, उसको हम यहाँ पे बिछाएंगे बराबर लेते हुए। एम्ब्रॉयडरी के नीचे आधे इंच हमको यहाँ पे कपड़ा रखना है सिलाई के लिए और इस तरह से मिलाते हुए हम इसको भी कट कर लेंगे चारों ओर से। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो लंबाई है वो हमारी थोड़ी सी बड़ी हो रही है एम्ब्रॉयडरी की, तो क्योंकि गला उन्हें छोटा चाहिए तो इस वजह से हम इसको ऊपर से कट कर देते हैं। अब ये देखिए हमारा बैक पार्ट भी कटिंग हो गया है। अब हमारे पास स्लीव्स के लिए ये देख सकते हैं आप, कपड़ा कम है तो सबसे पहले जो है स्लीव्स के एम्ब्रॉयडरी को सेंटर में रखते हुए यहाँ पर हम अस्तर को बिछा लेंगे इस तरह से और फिर कट कर लेंगे। देखिए एम्ब्रॉयडरी को सेंटर में रखना है और अच्छे से लाइनिंग कपड़े को बिछाना है और उसके बाद इसे कट कर लेना है। चारों ओर से हम इसको इस तरह से कट कर लेंगे और जो कपड़ा हमारे पास साइड में बच रहा है इस कपड़े को हम यहाँ से कट करके निकाल लेंगे ताकि जो हमारा साइडों में कपड़ा कम पड़ रहा है वहाँ पे हम इसको जोड़ सकें। तो इस तरीके से हम यहाँ पे अपने कपड़े को जोड़ लेंगे। जोड़ करके एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम यहाँ पे हटा देंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी कटिंग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।